हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज हम बात करेंगे एम एस पेंट के बारे में। तो एम एस पेंट के बारे में जानने से पहले सबसे पहले ये जानकारी बहुत ज़रूरी है कि आपने हमारी नोटपैड की वीडियो जो पहले डाल रखी थी वो देख रखी है, और वर्ड पैड की वीडियो है वो भी हमने डाल रखी है, वो देख रखी है आपने या नहीं देख रखी है। ये मैटर बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसमें क्या है कि मैं आपको जो पेंट कराने जा रहा हूँ इसमें पेंट में बहुत सारे ऑप्शन ऐसे आएंगे जो नोट पैड से रिलेटेड और वर्ड पैड से रिलेटेड होंगे, तो उनको करना बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। क्योंकि ऐसा नहीं है कि पेंट बच्चों के लिए यूज़ में आता है, ऐसा कुछ नहीं है। जो कंप्यूटर में बिगिनर होते हैं, कंप्यूटर में स्टार्टिंग जो करते हैं, उनके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है पेंट। तो सबसे पहले एम एस पेंट स्टार्ट करने की प्रक्रिया को जानते हैं, स्टार्ट कैसे किया जाता है। तो देखो सबसे पहले ये टाइप सर्च हेयर आ रहा है, इस पर आप पे एम एस पेंट अगर हम लिख देंगे, टाइप किया तो मैंने जैसे ही पेंट आ गया, ये आ गया पेंट, यहाँ पे क्लिक कर दोगे तो ओपन होके आ जाएगा पेंट। अच्छा, पेंट इस तरीके से ओपन होके आएगा, ये पेंट तरीका है। एक दूसरा तरीका ये भी है कि स्टार्ट पे जाएंगे हम और यहाँ से थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे इसे, यहाँ से पकड़ के स्क्रॉल कर सकते हैं। देखो ये आ रहा है, स्क्रॉल कर किया हमने, ऐसे करके स्क्रॉल करते जाएंगे इसे। तो स्क्रॉल करते टाइम यहाँ से आ जाएगा विंडो एसेसरीज, विंडो एसेसरीज आ जाएगा, ये आ गया। और यहाँ पे दिख जाएगा एम एस पेंट। एक तो ये से स्टार्ट कर सकते हो, क्लिक कर दो, ये आ जाएगा। और एक तीसरा तरीका ये भी है कि यहाँ पर डिस्प्ले पर आपको कहीं दिख जाए तो डिस्प्ले पे ओपन कर सकते हो। अगर नहीं डिस्प्ले पे दिखता है तो कैसे डिस्प्ले पर लेके आएंगे, ये जानना भी ज़रूरी है। तो ये जानते हैं आज। क्लिक करते हैं स्टार्ट मेन्यू पर और यहाँ से स्क्रॉल करते हुए लेके जाते हैं इसे नीचे। ये विंडो एसेसरीज दिखाई दे रहा है आपको, इस पर क्लिक करेंगे और ये एम एस पेंट है, इसे क्लिक करके ड्रैग करते हुए उठा के लेके जाएंगे और यहाँ पे डिस्प्ले पर छोड़ देंगे। तो देखो ये आ गया एम एस पेंट का शॉर्टकट, इसे ओपन कर लेंगे हम। यहाँ से इस पर डबल क्लिक करके भी ओपन कर सकते हैं। ये तरीका होता है एम एस पेंट को स्टार्ट करने का। अच्छा, सबसे पहले एम एस पेंट के बारे में जानकारी करते हैं कि कौन सा टूल कहाँ पर है, क्या करना है, हमें कैसे करना है, सब चीज़ें ज़रूरी हैं। देखो बेटा ये फाइल मेन्यू है, इसे भी समझेंगे हम पहले। फिर दूसरा है इसमें होम टैब और एक व्यू टैब। इसमें तीन टैब हैं जो काम के हैं तुम्हारे। सबसे पहला फाइल, होम और व्यू। तो होम टैब पर आते हैं। सबसे पहले ये क्लिपबोर्ड है, ये इमेज के सेक्शन है, ये टूल्स के सेक्शन है, ये शेप्स है बेटा जो शेप पड़ी हुई हैं, ठीक है। ये साइज़ है इमेज, जैसे लाइन वगैरह के साइज़ लेने हो, ये कलर है बेटा यहाँ पे। बस इतना ही है पेंट में। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम शेप से। तो शेप पे स्टार्ट करेंगे तो बेटा सबसे पहले यहाँ पर शेप दिखाई दे रही होंगी आपको इतनी सारी, ये शेप दिखाई दे रही है, हाँ। तो देखो सबसे पहली शेप है एक बेटा लाइन, इस पर हम लाइन बना सकते हैं, कोई भी लाइन ड्रॉ कर सकते हैं।
कैसी भी लाइन ड्रॉ कर सकते हो। अच्छा बेटा, एक अगर मान लो मुझे क्या करना है, मैं चाह रहा हूँ ये बाद में वापस करना है तो मुझे यहाँ से कंट्रोल जेड कर सकते हैं, एक एक स्टेप बैक जा सकते हैं, ठीक है। अच्छा क्लिक किया मैंने, दोबारा से लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ मैं। अब मुझे ये सीधी लाइन ड्रॉ करनी थी तो थोड़ी सी टेढ़ी हो गई, मान लो ये ऐसे करके कर दी मैंने। अब मुझे एग्जैक्ट सीधी चाहिए तो लाइन क्या करूँगा मैं, कंट्रोल जेड कर लूँगा, इसे वापस चले जाऊँगा और फिर से लाइन एक ड्रॉ करता हूँ। ये शिफ्ट के साथ अगर शिफ्ट प्रेस करके लाइन ड्रॉ करूँगा मैं कीबोर्ड की शिफ्ट की प्रेस करके, तो फिर बिल्कुल सीधी लाइन ड्रॉ होगी, देख लो हो रही है। ऐसे करके हम लाइन सीधी भी ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ तक कंप्लीट होता है। अच्छा और दूसरा ऑप्शन बेटा ये कलर आते हैं, कलरों के बारे में समझते हैं। अभी देखो ये ब्लैक कलर सेलेक्ट था तो ब्लैक कलर से ही लाइन आ रही थी। मैं चाह रहा हूँ कोई सी भी ड्राइंग आए, कोई सा भी ऑब्जेक्ट बनाऊँ मैं, वो कलरफुल आए या कैसे भी लाइन से आना चाहिए, तो हम यहाँ से कलर भी चूज कर सकते हैं बेटा। ये कलर आ रहा है। अच्छा कलरों के बारे में बात करें तो देखो एक कलर वन है, कलर टू है। कलर वन क्या क्या करता है कि जो ड्राइंग बनाओगे उस कलर को चूज करेगा, वो कलर चूज करने के लिए आता है। दूसरा कलर आता है बेटा इरेजर के कलर को, मतलब पेज के कलर को चूज करता है। जैसे मान लो मैंने ये कलर ले लिया, ठीक है। अब मैं कोई भी इरेजर ड्राइंग को इरेज करता हूँ, कोई भी ड्राइंग को इरेज करता हूँ मैं, तो वो क्या होगा, येलो कलर से ही आएगी। मतलब ये पेज के कलर को चेंज करता है। जहां जहां इरेजर फिरती जाएगी, जहां जहां इरेज करेंगे हम, वहां येलो कलर से आ जाएगा। और अगर हम बात करें, अगर हमें ये कलर ही नहीं लेना तो हम क्या करेंगे, इस कलर को चेंज कर देंगे, ये कम्प्लीटली समझ में आ जाएगा। अब देखो मैं ब्लैक कलर वाइट कलर से ही हो रहा हूँ क्योंकि मैंने वाइट कलर कलर टू पर सेलेक्ट कर रखा है। अच्छा ये क्या है, अभी मैं बात कर रहा हूँ तो जो इरेजर का साइज आ रहा है वो साइज छोटा है। अगर मैं चाहूँ साइज बढ़ाना, इसे कैसे बड़ा कर सकते हैं, तो कंट्रोल के साथ बेटा प्लस प्रेस करेंगे, कंट्रोल प्लस कीबोर्ड की प्लस की प्रेस करेंगे तो इसका साइज प्रेस होता है, बड़ा होता जाएगा, तो और ये हम इरेज कर सकते हैं। ठीक है तो अगर हम इसे डिलीट करेंगे तो इस तरीके से डिलीट कर सकते हैं। और इसका साइज़ छोटा करना है तो कंट्रोल के साथ माइनस भी प्रेस कर सकते हैं, तो इससे माइनस से छोटी होती जाएगी इरेजर। और प्लस साइज़ प्लस प्रेस करेंगे तो प्लस होती, बड़ी होती जाएगी इरेजर। इसे हम डिलीट कर सकते हैं ऐसे करके, ये समझ में आता होगा आपके। और ये ख़त्म होता है। तो अब आते हैं सबसे पहले टूलों पे, कलर वन सेलेक्ट करके रखते हैं। लाइन समझ में आ ही गया होगा आपके, लाइन ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। और ये मैं डिलीट कर रहा हूँ। दूसरा टूल है बेटा इसमें कर्व, कर्व लाइन। इससे कर्व से क्या मतलब है कि इसे दो बार फोल्ड कर सकते हैं, कहीं से भी कर्व कर सकते हैं, मतलब मोड़ सकते हैं इसे, जहाँ से आपको कर्व करनी हो इस तरीके से कर्व कर सकते हैं। जैसे मैंने ऐसे करके कर्व करनी है, ऐसे करके कर्व कर सकते हैं इसे।
ठीक है, ये कर्व हो जाएगी। तीसरा ये ओवल है, इस तरीके से ओवल बना सकते हैं। रेक्टेंगल से रेक्टेंगल, ये हम सारी शेप पड़ी हुई है यहाँ पे, कोई सी भी शेप बना सकते हैं। यहाँ तक कम्प्लीटली समझ में आता होगा आपके, इसे समझ में आ गई होंगी आपके। अब सबसे दूसरा टूल आता है आपका, ये crop tool, select tool, resize और रोटेट। सबसे पहले सेलेक्ट पे काम करेंगे, तो एक कोई शेप बना लेता हूँ मैं यहाँ पर, इस तरीके से शेप बना ली मैंने, ऐसे करके चार शेप बना बना चुका हूँ मैं, ये हो गए। तो सबसे पहला एक ऑप्शन आता है इसमें select tool, rectangular select tool, मतलब किसी भी ड्राइंग को रेक्टेंगल शेप में सेलेक्ट करने के लिए, जिसमें क्लिक कर दोगे उसी तरीके से इसे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन आता है इसमें एक फ्री फ्रॉम सेलेक्ट टूल, इससे क्या करता है, जिस तरीके की शेप में आप सेलेक्ट करोगे इसे उसी तरीके की शेप में सेलेक्ट हो जाएगा ये। इस तरीके से जैसे सेलेक्ट किया था वैसे ही सेलेक्ट हुआ है। बैक करना चाहता हूँ मैं इसे, बैक हो गया। और एक है सेलेक्ट ऑल, पूरी इमेज सेलेक्ट हो जाएगी, जिससे इसे डिलीट करना हो आपको डिलीट कर सकते हो, इरेज करना हो कीबोर्ड की, की डिलीट प्रेस कर दोगे डिलीट हो जाएगी ये ड्राइंग। ठीक है, दोबारा से कंट्रोल जेड कर लोगे तो वापस आ जानी चाहिए। एक ऑप्शन आता है इन्वर्ट कलर, इन्वर्ट सिलेक्शन, मतलब अपोजिट सेलेक्ट हो जाएगा। जैसे अपोज मैंने ये क्या किया, इस ड्राइंग को सेलेक्ट कर ले रहा हूँ मैं, ये मेरी ड्राइंग सेलेक्ट है अभी। अगर मैं चाहूँ इसे इन्वर्ट करना, अगर मैं इसे इन्वर्ट करता हूँ बेटा तो क्या रहेगा, और ये बाहर की इमेज थी वो सेलेक्ट होके आ जाएँगी ड्राइंग, जो एक थी वो हट गई, जो तीन नहीं थी वो सिलेक्शन में आ गई। मतलब इन्वर्ट का मतलब होता है उल्टा सिलेक्शन, उल्टा सेलेक्ट करना किसी चीज़ को। ठीक है, एक ऑप्शन है डिलीट, किसी भी सेलेक्ट किए हुए डेटा को डिलीट कर सकते हैं, ड्राइंग को डिलीट कर सकते हैं। मान लो मुझे ये डिलीट करनी है, सेलेक्ट किया मैंने और यहाँ से डिलीट प्रेस कर देंगे तो डिलीट हो जाएगा। अच्छा, तीसरा ऑप्शन आता है इसमें, ये नेक्स्ट ऑप्शन है ट्रांसपेरेंट सिलेक्शन। कभी कभी क्या होता है कि मैंने इस तरीके से सेलेक्ट किया, ये ये सेलेक्ट कर ली, अब मैं इसे उठा के लेके जा रहा हूँ तो देखो बेटा पेज का वाइट कलर और साथ में आ रहा होगा इसके, आ रहा है। अच्छा, ऐसे ज़्यादा नहीं देख पा रहे होंगे तो हम ऐसे करते हैं, इसमें कोई कलर फिल कर लेते हैं, इस पर कलर फिल कर लेते हैं। अब उठा के देखते हैं इसे, देखो मैंने ये उठाया ऐसे करके तो वाइट कलर साथ साथ में आ रहा होगा इसके। अगर मैं इसे ट्रांसपेरेंट कर दूंगा तो बस जो ड्राइंग बनाई है वही कलर आएगा, ना कि कोई दूसरा कलर आ जाएगा। दूसरा कलर नहीं कह सकते हम उसे, वो हमारा पेज का कलर है, बस वही कलर आएगा और कोई नहीं।
आशा करता हूँ समझ में आया होगा आपके ये। दूसरा एक नेक्स्ट ऑप्शन है इसमें क्रॉप। बेटा किसी भी, जैसे कि हम मोबाइल में भी फ़ोटो को क्रॉप करते हैं, किसी भी एडिटिंग में क्रॉप कर लेते हैं, ऐसे ही ड्राइंग में पेंटिंग को क्रॉप करते हैं बेटा। अब ये हमारा पेज बहुत सारा बड़ा है, दिख रहा होगा। मैं चाह रहा हूँ कि हमारी ड्राइंग बस इतनी रहे जितना हमारा सिलेक्शन बना हुआ है। तो मैंने इतना सेलेक्ट कर लिया, ये ये सेलेक्ट कर लिया, मैं चाह रहा हूँ इतना ही, तो फिर ये क्रॉप हो जाएगा बेटा। हो गया क्रॉप। अच्छा नेक्स्ट ऑप्शन है रिसाइज। किसी भी सेलेक्टेड सेलेक्ट की हुई ड्राइंग का साइज इंक्रीज और डिक्रीज करने का ऑप्शन है बेटा ये। कैसे करेंगे? पहले किसी ड्राइंग को रिसाइज सेलेक्ट कर लेते हैं, किसी ड्राइंग को ये सेलेक्ट सेलेक्ट कर ली मैंने इसे, ये सेलेक्ट। अब इसका साइज इंक्रीज करना है तो मुझे यहाँ से क्लिक करूँगा रिसाइज पर, और यहाँ से पिक्सल में या परसेंटेज में साइज़ बढ़ा सकता हूँ। जैसे मान लो बढ़ाना है तो मुझे क्या करूँगा, बड़ा करना है तो 120 की जगह पे वन वन हंड्रेड की जगह पे 120 कर देता हूँ मैं। तो देखो साइज़ बढ़ गया इसका। और बड़ा करना है तो मैंने यहाँ पे 150 करके देख लेता हूँ। हो रहा है, साइज़ इंक्रीज हो रहा है। और मैं चाहूँ छोटा करना है तो क्या करेंगे फिर हम, यहाँ से हम इसे 50 कर देते हैं तो इसका साइज़ छोटा भी हो गया होगा, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन आता है इसमें रोटेट, इसे घुमाना कहते हैं, मान सकते हैं। और इसके लिए मैं कोई और भी ड्राइंग बना के देख लूँ। जैसे मान लो मैंने ये ड्राइंग बनाई एक, ठीक है, इसे कॉल आउट शेप्स कहते हैं। एक और बार रिसाइज में जाते हैं। स्क्यू कर, करना मतलब तिरछा करना किसी चीज़ को। जैसे मान लो मैंने थर्टी की डिग्री पर ये स्क्यू करने हैं, वर्टिकल में भी थर्टी, हॉरिजॉन्टल में भी स्क्यू, तो हो गया स्क्यू, तिरछा हो गया ये। ऐसे करके हम तिरछा भी कर सकते हैं रिसाइज से। नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपका रोटेट। रोटेट का मतलब होता है किसी को घुमाना। मैं इसे साफ करके एक अच्छी सी ड्राइंग बना लेता हूँ कोई। एक ये बना लिया मैंने, ये बनाया मैंने, और इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। ड्राइंग रोटेट 90 90 एंगल पर राइट में घूम जाएगा ये, ठीक है, लेफ्ट में घूम जाएगा। ऐसे करके घुमा सकते हैं हम, वन एट्टी पर घूम जाएगा ये। और एक ये है फ्लिप हॉरिजॉन्टल और एक वर्टिकल। इन दोनों में क्या रहेगा, इनको मैं पहले हटाता हूँ। एक काम करते हैं, सबसे पहले हम एक ये ले लेते हैं, एक रेक्टेंगल लिया मैंने, इसमें एक और रेक्टेंगल ले रहा हूँ मैं यहाँ पर। अगर मैं इसे सेलेक्ट करके वर्टिकल करता हूँ तो ये होता है वर्टिकल, ऊपर का जो पार्ट होता है वो नीचे घूम जाएगा, नीचे का ऊपर घूम जाना चाहिए। जैसे ऐसे घूम गया, देखो ये पॉइंट आ रहा था तो ये जो रेक्टेंगल था इसमें छोटा, ये ऊपर था पहले, अब नीचे हो गया, और नीचे वाला पोर्शन ऊपर चला गया होगा, ठीक है। और एक ऑप्शन है इसमें हॉरिजॉन्टल, मतलब लेफ्ट का राइट, राइट का लेफ्ट हो जाना चाहिए, फ्लिप हो जाना चाहिए। क्लिक करते हैं तो ये हो गया है, यहाँ तक कंप्लीट होता है।
अब एक ऑप्शन आता है आपका यहाँ पे पेंसिल। ये ड्राइंग के टूल हैं आपके, जो छः टूल आ रहे हैं आपके, ये ड्राइंग के टूल हैं और ये सातवां ब्रश है, ये भी ड्राइंग का ही है। तो सबसे पहले एक पेंसिल है बेटा, पेंसिल से कोई काम कर सकते हैं हम, लाइन खींच सकते हैं, कोई ड्राइंग बना सकते हैं इस तरीके से, जैसे आपकी, जैसे आप बना सको उस टाइप की हम ड्राइंग बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक ये ले लिया पेंसिल, और कलर चूज़ करना है, यहाँ से कलर चूज़ कर लेना कोई सा भी। इस तरीके से कोई भी ड्राइंग बना सकते हो। ये बन गई। अच्छा, इसका साइज़ इंक्रीज डिक्रीज करना हो तो कंट्रोल प्लस से भी इसका साइज़ इंक्रीज कर सकते हैं, देखो हो रहा है। और साइज़ डिक्रीज करना हो तो कंट्रोल माइनस से कर सकते हैं। इस तरीके से साइज़ भी छोटा कर सकते हैं, ठीक है। कोई सी भी ड्राइंग आप बना सकते हो। अच्छा, इरेज से इसे हम इरेज भी कर सकते हैं, किसी भी ड्राइंग को हमें इरेज करना है तो हम आसानी से भी ड्राइंग को इरेज कर पाएंगे। ये हमारी ड्राइंग इरेज हो गई। एक ऑप्शन है आपका इसमें fill with colour. Fill with colour से मतलब है किसी भी ड्राइंग में कलर फिल करना बेटा। कलर फिल करने का मतलब, जैसे मैंने ये रेक्टेंगल बना रखे हैं और ये शेप बनाई है मैंने, ये शेप बना ली मैंने बहुत सारी, और दो एक दो और बना लेता हूँ क्योंकि आपको अच्छे से समझ में आ जाना चाहिए। ये इतनी सारी ड्राइंग बहुत है। अब मैंने क्लिक किया कर, एक बकेट है, ये बाल्टी टाइप है जिसे फिल विथ कलर कहते हैं। जिस कलर पे क्लिक करेंगे हम, कलर वन चल रहा है अभी हमारा फिलहाल। ये मैंने ब्लू कलर ले लिया इंडिगो, और कलर फिल कर दिया, क्लिक कर दिया मैंने, ठीक है। और सेकंड कलर में मैं ले ले रहा हूँ यहाँ पे रेड। अब देखो मैं राइट क्लिक कर लेफ्ट क्लिक कर रहा हूँ तो ब्लू कलर भरा जा रहा है, और राइट क्लिक कर दूंगा तो मैं सेकंड कलर भर के आएगा इसमें, सेकंड कलर आ रहा है लेफ्ट से, ठीक है, ब्लू कलर आएगा। मतलब लेफ्ट क्लिक करेंगे तो हम पहला कलर आएगा, राइट क्लिक करेंगे तो दूसरा कलर फिल किया आएगा। मतलब ये बैकग्राउंड कलर फिल होके आएगा, कहने का मतलब यहाँ पे आता है। दूसरा ऑप्शन आता है आपका इसमें टेक्स्ट, जिससे हम ड्राइंग पर टेक्स्ट वगैरह भी लिख सकते हैं। क्लिक करके इस तरीके से ड्रैग करना है और यहाँ से साइज छोटा बड़ा भी कर सकते हैं, देख लेना। साइज छोटा कर लेते हैं, जैसे मान लो मैंने ये कर लिया 26 और यहाँ पे लिखा मैंने Studywithcs, ठीक है। इसका साइज़ वगैरह इंक्रीज डिक्रीज करना हो तो हम यहाँ से सेलेक्ट करके इसे साइज़ भी इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं, इसको बोल्ड कर सकते हैं, इसकी स्टाइल चेंज कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है, स्टाइल चेंज कर ली मैंने, जैसे मैं इसमें लिखना चाहता हूँ। और इसका कलर वगैरह चेंज करना चाहते हो तो कलर वगैरह भी चेंज कर सकते हैं। जैसे ये सेलेक्ट और ब्लैक कलर से लिखना है तो ब्लैक कलर से पहले कलर टू सेलेक्ट कर लेना, वन, और ये लिख लिया हमने Studywithcs। और स्टाइल भी चेंज करनी हो तो यहाँ से स्टाइल भी चेंज कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, जो स्टाइल आपको अच्छी लगे उसमें लिख लेना। मैंने ये ले लिया Studywithcs, completely समझ में आया होगा। थोड़ा पेज का साइज़ बढ़ा देता हूँ, अच्छा लगेगा। ये इस वजह से नहीं आया क्योंकि अभी हमने क्या किया था, पेज का साइज़ बढ़ाया था तो सेकंड कलर जो था उसमें ब्लैक था, मतलब पेज का कलर कहते हैं उसे हम। तो अभी मैं इसे वाइट कर ले रहा हूँ, अब थोड़ा सा अच्छा लगेगा ये, ठीक है। ये ड्राइंग बनाई मैंने, टेक्स्ट समझ में आया होगा आपको टेक्स्ट कैसे लिखा जा सकता है। जैसे मैं यहाँ पे भी लिखना चाहता हूँ, ये लिख लिया मैंने, ये S T U D Y Studywithcs के नाम से क्लिक किया मैंने। और एक नेक्स्ट ऑप्शन है इसमें इरेजर। इरेजर तो मैंने आपको पहले ही बता रखा है, इरेज करने के लिए किसी भी ड्राइंग को हम इरेज कर सकते हैं। जैसे करके हमने इरेज कर दी। इसका कंट्रोल प्लस से साइज, कंट्रोल प्लस से साइज इंक्रीज होता है और कंट्रोल माइनस से साइज डिक्रीज होता है। ये बेटा आपको प्रैक्टिस करनी है, इनको बनाने की कोशिश करनी है, कैसे बनेंगे, इनसे इरेज करने की कोशिश करनी है, जब ये आपको अच्छे से समझ में आ पाएगा। सेकंड है बेटा कलर पिकर। बेटा ये क्या करता है कि एक ऑब्जेक्ट से कलर पिक करके दूसरे में पिक कर दे, फिल कर देता है। जैसे कि अभी मैंने एक ऑब्जेक्ट ये बनाया बेटा, एक ऑब्जेक्ट, दो, तीन और एक चार, ठीक है। मैंने बाल्टी से क्या किया, कलर लेके मैंने इसमें भर दिया, ठीक है, और एक कलर इसमें भर दिया। अब मैंने कोई दूसरा कलर चल रहा है मेरा, अब सेम ग्रीन कलर है ना, मुझे इस वाले ऑब्जेक्ट में भरना है और ये थोड़ा सा येलो टाइप का कलर मुझे इसमें भरना है। तो देखो बेटा पिक कर पे क्लिक करूँगा मैं तो जिस टाइप पे उसी कलर पे क्लिक करते ही फर्स्ट कलर में यही कलर सेलेक्ट हो जाना चाहिए। क्लिक करता हूँ, ग्रीन आ गया बेटा, बाल्टी भी सेलेक्ट हो गई अपने आप, क्लिक कर दो भर जाएगा। क्लिक किया मैंने पिक कलर पे, येलो वाले पे क्लिक करूँगा तो येलो कलर हो जाएगा। देखो बाल्टी सेलेक्ट हो गई अपने आप और इस पे आके क्लिक कर दिया तो दोनों में कलर भर गया होगा। It means ये क्या करता है, पिक कलर एक जगह से कलर पिक कर लेता है, मतलब उठा लेता है कहीं दूसरी जगह पर भरने के लिए, ठीक है। और ये मैं थोड़ी सी और ड्राइंग बना ले रहा हूँ।
ये मैंने शेप बना ली बहुत सारी। जूम पता ही होना चाहिए आपको, इमेज को जूम करता है। लेफ्ट क्लिक करेंगे तो इमेज को, ड्राइंग को जूम करेगा, और राइट क्लिक करेंगे तो जूम इन कर, जूम आउट इस तरीके से करता है ये, ठीक है। और हम यहाँ से भी zoom out, zoom in, zoom out कर सकते हैं बेटा स्टेटस बार से, कि स्टेटस बार भी दिखाता है कि हमारा पेज का साइज़ कितना है, ठीक है, और जो रेक्टेंगल चल रहा है वो कितने साइज़ का चल रहा है, ये सब चीज़ें दिखाता चलेगा। ये समझ में आया होगा आपके। अब सबसे दूसरा ऑप्शन आता है आपका नेक्स्ट ऑप्शन ब्रश। बेटा ब्रश भी बहुत ज़्यादा काम के हैं, इनको ब्रश को भी समझते हैं। सबसे पहला एक ऑप्शन है ब्रश नॉर्मल है, ये तो आपकी ड्राइंग को बनाने के लिए। कंट्रोल प्लस से इसका भी साइज़ बड़ा होता है, कंट्रोल माइनस से इसका साइज़ छोटा भी होता है। तो कंट्रोल प्लस कर रहा हूँ मैं, देखो साइज़ बढ़ता हुआ जा रहा होगा इसका, ठीक है। ये मैं ड्राइंग कर रहा हूँ, इस तरीके से ड्राइंग कर सकते हैं आप, जैसे ड्राइंग करनी है आपको, ठीक है, ऐसी ड्राइंग बना सकते हैं। ये कंट्रोल जेड माइनस बैक कर दिया मैंने। दूसरा ब्रश है बेटा इसमें, दूसरा ब्रश है बेटा इसमें, ठीक है, कोई सा भी ये इस तरीके से ड्राइंग ब्रश पे काम करेगा। कंट्रोल प्लस से इसका भी साइज बढ़ जाएगा, इंक्रीज करना हो डिक्रीज करना हो, यहाँ से भी छोटा बड़ा हो सकता है। अब जैसे कंट्रोल प्लस से मैंने इसका साइज बढ़ा लिया, अब यहाँ पे लिखना चाहता हूँ मैं S T U D Y W I T H, study with CS, इस तरीके से लिख सकते हैं हम, ड्राइंग बना सकते हैं, कहने का मतलब, ठीक है। ये ड्राइंग इस तरीके से भी बना सकते हैं, कलर्स भी चूज़ कर लें जो आपको अच्छा लगे। सेम आपको दूसरा ब्रश है कैलीग्राफी का, कलर चूज़ कर लेते हैं हम, यहाँ से इस तरीके से लिखना हो मैं, इस तरीके से अमन, ठीक है, ये ड्राइंग बनाना स्टार्ट कर दीजिए। और एक है बेटा इसमें एयर ब्रश, इस तरीके से स्प्रे कलर करने के लिए काम आता है ये कलर स्प्रे, इस तरीके से एयर ब्रश आएगा। इसका भी साइज कंट्रोल प्लस से बड़ा हो जाता है, कंट्रोल माइनस से छोटा होता है, ठीक है। ये हो गया, इस तरीके से छोटा बड़ा कर सकते हैं। कलर भी चूज़ कर सकते हैं अगर चाहें तो, हम यहाँ से कलर चूज़ कर लिया, कलर भी चेंज कर सकते हैं। ब्लैक कलर लेना है ब्लैक कलर ले लो, दिखाई दे रहा होंगे आपको कलर, ठीक है। ये तरीका है बेटा ब्रश सेलेक्ट करने के। ऐसे ही सारे ब्रश हैं बेटा। यहाँ पे ऑयल ब्रश से मतलब ऑयल पेंटिंग जैसे करते हैं, ऑयल, ऑयल पेंट जैसे होते हैं, इस तरीके से कलर चूज़ करके भी आप काम कर सकते हैं।
दूसरा ऑप्शन है बेटा यहाँ पे कैरी ऑन, ये सारे ब्रश पड़े हैं बेटा, इन सब ब्रशों को आप यूज़ करके देख लीजिएगा, सारे ब्रश ही हैं और कुछ नहीं है इसमें। आगे चलते हैं हम। एक ऑप्शन आता है बेटा कॉपी, किसी भी ड्राइंग को कॉपी करना, पहले इससे सेलेक्ट करना पड़ेगा, सेलेक्ट, ठीक है। इसका साइज़ थोड़ा छोटा कर देते हैं हम, ये साइज़ बना लिया मैंने। अब इसी ड्राइंग को मुझे दो बार बनाना है तो हम क्या करेंगे, पहले इसे सेलेक्ट कर लेंगे। ये सेलेक्ट किया मैंने और इसको सेलेक्ट करने के बाद कॉपी करते हैं, कॉपी के बाद पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद इस तरीके से ड्राइंग आ जाएगी, ठीक है। मैं यहाँ रख देता हूँ इसे ऐसे ही, फिर पेस्ट करता हूँ और बार बार आती जाएगी क्योंकि हमने कॉपी कर रखा था इस तरीके से। अच्छा, एक और ऑप्शन है बेटा, यहाँ पर जो बीच वाली ड्राइंग है ये हमें यहाँ पर रखनी नहीं है, दोनों तरफ रखनी थी, बीच में गलती से रख गई थी। तो हम क्या करेंगे, इसे सेलेक्ट करके बेटा दूसरी जगह पर रख देंगे इसे, या तो इसे डिलीट कर सकते हैं, डिलीट के लिए ये ऑप्शन दे रखा है हमें यहाँ पर डिलीट। दूसरा ऑप्शन ये है कि इसे उठा के दूसरी जगह पर रख सकते हैं, यहाँ से कट कर देंगे और पेस्ट कर देंगे, तो पेस्ट करने से हम दूसरी जगह पर भी रख सकते हैं। एक तरीका ये भी है कि सेलेक्ट करो, इसे उठा के रख दो, ये इजी ऑप्शन है। कट तो इसमें ज़्यादा लॉन्ग टर्म पड़ेगा, लॉन्ग पड़ेगा, तो इसलिए हम उठा के भी रख सकते हैं, ऐसे मूव कर सकते हैं ऐसे कहीं पे भी। एक ऑप्शन पेस्ट समझ में ही आ गया होगा, कॉपी किए हुए और कट की हुई ड्राइंग को पेस्ट करने के लिए काम में आता है बेटा। नेक्स्ट ऑप्शन इसमें पेस्ट में एक और ऑप्शन है पेस्ट फ्रॉम। बेटा किसी भी दूसरी ड्राइंग को अपनी इमेज अपनी ड्राइंग में लेके आने के लिए काम करते हैं। अभी क्या कर रहा हूँ मैं, किसी भी इमेज को भी लेके आ सकते हैं, इमेज पे काम करना हो तो बेटा इमेज पे भी काम कर सकते हैं हम। इसमें मैंने डिलीट किया, कोई भी इमेज ले लेते हैं पेस्ट फ्रॉम से। हाँ, जैसे कि मैंने कैमरा ये ले लेके आया मैं यहाँ पर दिस पीसी, और दिस पीसी में कहीं ई में पड़े हों देख लेते हैं, सॉफ्टवेयर में फ़ोटो और फ्लावर्स के नाम से पड़े होंगे, ये देख लेते हैं। जैसे ये ड्राइंग लेनी है मुझे, ये क्लिक कर दिया मैंने, ये इमेज आ चुकी है पूरी। अब इसी इमेज पे मुझे कोई काम करना हो तो हम इस तरीके से काम कर सकते हैं, ठीक है। इस पर मुझे लिखना है कुछ तो हम लिख सकते हैं टेक्स्ट कलर, ये ले लिया मैंने। अब यहाँ पर लिखना है S T U D Y W I T H C S, study with C S लिख दिया मैंने। इसका साइज़ भी बढ़ा सकते हैं, छोटा बड़ा करना हो छोटा बड़ा साइज़ भी कर सकते हैं। जैसे यहाँ से ये साइज़ ले लिया मैंने, बोल्ड कर दूँ ऐसे एक बार, और साइज़ भी इंक्रीज़ कर दे रहा हूँ। अब देखो ये दिख नहीं रहा तो इसको सेलेक्टर पॉइंट आ रहे होंगे, इन सेलेक्टर पॉइंट को छोटा बड़ा कर लेंगे। ये है स्टडी विद सी एस के नाम से ये लिख दिया, ठीक है। इसका साइज चेंज, कलर चेंज करना चाहते हैं तो कलर भी चेंज कर सकते हैं। कलर कैसे करेंगे, यहाँ से सेलेक्ट करके इसे और किसी भी कलर पर क्लिक कर देंगे, हो गया कलर चेंज। इस तरीके से हम लिख भी सकते हैं किसी भी इमेज पर। अच्छे से समझ में आया होगा आपको पेस्ट फ्रॉम किसी भी दूसरी ड्राइंग को अपने पेज पर लेके आने के लिए या इमेज लेके आने के लिए काम आता है, ठीक है। और कंट्रोल ए डिलीट। यहाँ तक आपको समझ में अच्छे से आया होगा। एक ऑप्शन है आउटलाइन। बेटा आउटलाइन से क्या होता है, किसी भी ड्राइंग की आउटलाइन को चेंज करना, किसी भी ड्राइंग की आउटलाइन को, कलर को। जैसे देखो नो आउटलाइन से कलर की, किसी भी ड्राइंग की आउटलाइन नहीं रहेगी, सॉलिड कलर से कलर भर के आएगा, ठीक है। और कैरियन से, क्रेयॉन से इस तरीके से, मार्कर से, जैसे मार्कर से बना रखा है हमने, ऑयल से जैसे ऑयल पेंट से बना रखा है, नेचुरल पेंसिल पेंसिल से मतलब नेचुरल पेंसिल से बनाते हैं, वाटर कलर मतलब वाटर पेंसिल से बन, वाटर कलर की पेंसिल से बना रखा है, वाटर कलर से बना रखा है हमने कोई ये। इस तरीके से आप बना सकते हैं। अब मैं सेकंड कलर को भी फिल करके रख रहा हूँ एक बार, क्योंकि आपको आगे चल के फिल समझाना है, इस वजह से मैंने कोई भी एक ऑब्जेक्ट बनाया इस तरीके से, ठीक है। यहाँ से कलर पे आते हैं, नो कलर से मतलब कोई कलर फिल नहीं आएगा, सॉलिड कलर से मतलब जो दूसरा कलर सेलेक्ट है, आपको ये कलर सेलेक्ट दिखाई दे रहा होगा, वो कलर फिल होके आएगा। क्रेयॉन से मतलब इस तरीके से कलर भर के आएगा। मार्कर से जैसे मार्कर से कलर भर रखा है हमने, ऑयल से मतलब ऑयल पेंट कर रखा है हमने, जैसे नेचुरल पेंसिल और वाटर कलर, ठीक है। इन तीनों में से कोई सा भी आपको सब में से यूज़ कर सकते हो, आपको जिस टाइप का कलर चाहिए, ठीक है। और एक ऑप्शन है ये लाइन का, लाइन के साइज़ हैं, लाइन के साइज़ कैसे रखने हैं आपको, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। जैसे मैं कोई भी ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ, उसमें से कलर हटा दे रहा हूँ, सबसे पहले फिल कलर नो कर रहा हूँ, ये किया मैंने no colour no solid line. अब ये लाइन के कलर साइज चूज़ करना कि लाइन कौन से इस कलर की रखनी है, हम यहाँ तक ये कर सकते हैं। बेटा ये कलर है आपके किसी भी ड्राइंग में कलर भरने के लिए काम आएंगे। एक ऑप्शन आता है इसमें एडिट कलर। एडिट कलर से क्या रहेगा, किसी भी कलर को एडिट करना, मतलब ऐसा कलर हमें इस कलर प्लेट में नहीं मिल रहा तो हम यहाँ से एडिट करके कलर को चूज़ कर सकते हैं, बना सकते हैं, मतलब अपने आप जो कलर आपको अच्छा लगे। जिस जैसे मुझे ये कलर चाहिए, इस ऐसा कलर है नहीं है यहाँ पे, इसमें एड टू कस्टम कलर में क्लिक किया मैंने, ये आ गया और ओके कर दिया, तो देखो ये आ गया कस्टम कलर में। अब इस कलर को मैं फिल भी कर सकता हूँ, सॉरी ये फिल भी कर सकता हूँ, ठीक है। ये एक ऑप्शन है एडिट विद पेंट 3D, ये 3D paint करने के लिए काम आएगा, इसको हम बाद में करेंगे। सबसे फिर दूसरा ऑप्शन आता है इसमें व्यू। व्यू आपने बहुत अच्छे से कर रखा होगा, जूम करना अभी मैंने पहले ही बताया था, zoom, zoom in normal size के लिए, सौ परसेंट पर क्लिक कर देंगे तो नॉर्मल साइज़ आ जाएगा। एक ऑप्शन आता है इसमें रूलर, रूलर पर क्लिक कर देंगे तो पेज पर रूलर दिखाई देने लग जाएगा। ग्रिड लाइन से पेज पर ग्रिड लाइन दिखाने दे देने लग जाएँगी। एक ऑप्शन आता है स्टेटस बार, स्टेटस बार से स्टेटस बार शो हो जाएगा, जहाँ पर हमारा zoom in zoom out page का साइज़ ये सब चीज़ें दिखाई देती हैं। अगर हम चाहें तो इन्हें भी रख सकते हैं। एक ऑप्शन आता है फुल स्क्रीन, ये ड्राइंग को पूरी डिस्प्ले पर दिखा देगा कि इस तरीके की ड्राइंग हमारी शो करके आएगी। स्किप कर देंगे, हम पीछे आ जाएँगे। अब आते हैं बेटा जो हमारे फाइल मेन्यू है, इसमें भी बहुत सारे ऑप्शन हैं। ये हमारे किस काम आएँगे, ये हम चीज़ें समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले एक ऑप्शन है न्यू, मतलब नई सीट लेने के लिए बेटा ये काम आता है, ठीक है। ओपन, जो हमारी फाइल बना रखी होंगी, हमने ड्राइंग बना रखी होंगी, उन पर काम करने के लिए काम आएगा बेटा ये। जैसे हमने एक करण की फ़ाइल बना रखी थी कोई, तो करण ने कुछ काम किया था, उस वो आ गया हमारा, करण ने डीजे बनाया था। सेव, फाइल को सेव करने के लिए, सेव एज मतलब फाइल को दोबारा सेव करने के लिए काम आता है। जैसे मैं ये एक और फाइल है ये करण के नाम से, मैं मैं ये कीर्ति के नाम से फाइल सेव कर दे रहा हूँ। प्रिंट, अपनी ड्राइंग को प्रिंट करने के लिए आता है बेटा, प्रिंट आउट, प्रिंट पर क्लिक कर दोगे तो पेज सेटअप मतलब पेज को सेट करने के लिए प्रिंट किस तरीके से ड्राइंग करनी है, इस तरीके से ये आ गया। पेज का साइज़ कौन सा लेना है, इस तरीके से मार्जिन कितना कितना देना है, पेज कौन से पेज निकालना है, लैंडस्केप है, पोर्ट्रेट पे, ठीक है। ये तरीके हैं, यहाँ से ओके कर देंगे। और प्रिंट प्रीव्यू से बेटा क्या रहेगा कि प्रिंट प्रीव्यू दिखा देगा कि हमारी ड्राइंग इस तरीके की निकल के आएगी। जो हम प्रिंट करेंगे तो कलर पेज इस तरीके से निकल के आएगा पेज का। ये बेटा स्कैनर और कैमरा ये सब काम के हैं। वैसे ये किसी भी ड्राइंग को कैमरा से कंप्यूटर में लेने के लिए काम आता है एमएस पेंट में। अब सबसे ज़्यादा मेन काम का जो है वो आता है तुम्हारा ये ऑप्शन फिल विद, ये set as desktop as background. इसके लिए पहले मैं एक नई फाइल ले लेता हूँ। नई फाइल लेने के लिए इसलिए काम कर रहा हूँ मैं नई फाइल को, क्योंकि एक अपनी नई ड्राइंग बनाऊंगा, उस पर डिस्प्ले पर लगा के देखेंगे। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इस तरीके से मैंने ये बनाया। मैं चाह रहा हूँ कि डिस्प्ले पर जो डिस्प्ले पर जो आ रहा है ये, मैं चाह रहा हूँ इसे डिस्प्ले पर लगा दूँ अपनी ड्राइंग को। तो हम ये क्या करेंगे, यहाँ से फिल विद कलर पर क्लिक कर देंगे, ओके, ठीक है। डेस्कटॉप पर लगा, मैं कहीं भी सेव कर दे रहा हूँ इस फाइल को, फाइल का नाम डाल दे रहा हूँ मैं, मोहित नाम से फाइल सेव कर रहा हूँ। और बट यहाँ पे ध्यान रखना, ये फाइल हमारी पीएनजी में सेव करके रखनी है, ठीक है। और सेव पे क्लिक कर दे रहा हूँ, देखो डिस्प्ले पे लग गई होगी हमारी ये फाइल। अच्छा, एक तो तरीका ये है, दूसरा भी ऑप्शन आ रहा है इसमें एक और, फिल विद कलर मतलब ये क्या करेगा, कलर डिस्प्ले पर फिल होके लग जाएगी। एक ऑप्शन आता है टाइल्स, अगर हमारी कोई ड्राइंग छोटी है, जैसे मान लेते हैं एक मैंने इतनी बड़ी ड्राइंग कंट्रोल जेड और ये सेलेक्ट करके ये ड्राइंग ये है बड़ी, इसे क्रॉप कर देता हूँ मैं। अब इस ड्राइंग को छोटा करता हूँ मैं, ये सेलेक्ट किया मैंने और रिसाइज पे क्लिक किया। रिसाइज से मतलब है साइज़ छोटा कर दे रहा हूँ मैं, सेवेंटी सिक्सटी परसेंट कर दे रहा हूँ। ये छोटी होगी ड्राइंग। अब हमें इस ड्राइंग को क्रॉप करना है तो दोबारा से क्रॉप कर लेते हैं। ये क्रॉप कर दिए, ये ड्राइंग है। अब आता है टाइल्स, मतलब जिस ये ड्राइंग है वो टाइल्स के तौर पर लग जाएगी, जैसे टाइल्स लगी रहती है उसी तरीके से डिस्प्ले पर लग जाएगी। ये क्लिक कर दिया मैंने, ओके। तो देखो डिस्प्ले पर टाइल्स के तरीके से लग गई होंगी। अब कैसे दिखाई देंगी, इसके लिए मैं पहले एक और काम करता हूँ, इस ड्राइंग का कोई सा भी एक बॉर्डर बना देता हूँ अलग कलर से, तो अच्छे से दिख जाएगा कि हाँ ये ड्राइंग टाइल्स में लगी हुई है। ठीक है, ये अब ठीक है। अब मैं लगाता हूँ इसे, क्लिक टाइल्स और ओके। अब देखते हैं ये बन गई, देखो टाइल्स में लगी हुई है, जैसे टाइल्स लगी रहती हैं। एक ऑप्शन आता है सेंट फिल, इस तरीके से ये पूरी एक छोटी भी ड्राइंग होगी तो वो भी फिल होके डिस्प्ले पर लग जाएगी, पूरी एक ही लगी है, देख ले, देख सकते हैं आप। दूसरा ऑप्शन आता है इसमें सेंटर, ये डिस्प्ले पे सेंटर में लग जाएगी, चाहे जितनी भी बड़ी होगी वो पूरे एक सेंटर में ही लगेगी। इसके लिए हमें सबसे पहले क्या करना है, ये हमें टाइल्स में लगा देते हैं क्योंकि ज़्यादा छोटी ड्राइंग है तो ये साइड सही परफेक्ट रहता है। दूसरा ऑप्शन प्रॉपर्टी, फाइल की प्रॉपर्टी चेंज कर सकते हैं हम इसमें, जैसे कि इस इमेज का पेज का साइज़ वगैरह बढ़ाना हो हमें, साइज़ कितना करना है, इंचेस में करना है इंचेस में कर दो, सेंटीमीटर में करना है सेंटीमीटर में, पिक्सल से पिक्सल में। अभी जैसे मान लो मैं इंचेस में करना चाहता हूँ, इसका साइज़ कितना है, जैसे कि विड्थ इसकी 5.14 है, मैं चाहता हूँ इसकी 10 कर दूँ। हाइट कितनी है इसकी 2.9 है, मैं कर चाह रहा हूँ इसकी 5 कर दूँ। ओके, तो देखो पेज का साइज़ बढ़ गया। और ड्राइंग का साइज़ कहाँ से बढ़ेगा, यहाँ से रिसाइज से। सेलेक्ट कर लो किसी भी ड्राइंग को, सेलेक्ट और रिसाइज, हम यहाँ से इसको चेंज कर सकते हैं। हाइट हॉरिजॉन्टल इसको कर दे रहे हैं 200 और 200, इसको यहाँ से क्लिक हटाते हैं और इसको कर दे रहा हूँ 150। ओके, लग गया पूरा सेट। एक ऑप्शन है अबाउट पेंट। अबाउट पेंट से क्या है, विंडो के बारे में इंफॉर्मेशन दे देगा, बस इतनी ही जानकारी है इसमें। और नेक्स्ट ऑप्शन है आपका एग्जिट। एग्जिट से क्या रहता है, आपका एमएस पेंट क्लोज हो जाता है और ये रिसेंट में जो हमने अभी लास्ट में फाइल सेव की होंगी वो दिखाई देंगी स्टूडेंट्स आपको। तो आशा करते हैं आपको अच्छे से समझ में आया होगा और इस वीडियो को देख के।